Good afternoon my YouTube family, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। तो गाइज़ आज का जो व्लॉग है ना वो स्टार्ट हो रहा है आफ्टरनून से, यानी बारह सवा बारह बजे का टाइम होगा। और इस टाइम पर जो है ना मैं अपना लंच प्रिपेयर कर रही थी। तो मैं ना लंच जो है ना डुग्गू के आने से पहले पहले प्रिपेयर कर लेती हूँ, क्योंकि उसके आने के बाद ना आप सबको पता ही है कि जब बच्चे घर आ जाते हैं ना तो उसके बाद जो है काफ़ी सारे काम हम सब मम्मियों के बढ़ जाते हैं, उनका लंच बॉक्स निकालना, उनको होमवर्क कराना। तो बस मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं डुग्गू के आने से पहले जो है लंच प्रिपेयर कर लूँ। तो यहाँ पर बस मैं वही लंच बना रही थी। तो आज जो है लंच में बन रहे थे गाजर आलू की सब्ज़ी, और तो बस वही बना रही थी। और साथ में मैं बनाऊंगी आज बथुए का रायता, जो कि मतलब मुझे काफ़ी अच्छा लगता है और सर्दियों में मुझे लगता है हर किसी को जो है ना बथुए का रायता काफ़ी अच्छा लगता है। ये ना सूखी सब्ज़ी के साथ एक अलग ही जो है टेस्ट को बढ़ा देता है। अगर कोई भी सूखी सब्ज़ी हो ना तो आप बथुए का रायता हो या आलू का रायता हो वो बना लीजिए, उससे जो है ना आपकी सब्ज़ी का जो है टेस्ट बढ़ जाता है और आपको जो है खाना खाने में और भी ज़्यादा जो है अच्छा लगता है। तो क्योंकि सर्दियों में सूखी सब्जियां ज़्यादा बनती हैं तो इसलिए मेरी कोशिश रहती है कि मैं कोई ना कोई रायता ज़रूर बनाऊं। अभी तो जो है पहले मेरी फैमिली को जो है जो सर्दी जुकाम हो रखा था, बट अब ठीक है, तो इसलिए मैं जो है बथुए का रायता बना रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने एक बाउल में अपनी कर्ड ले ली है और ये कर्ड भी जो है ना मैंने घर पर ही बनाई थी। तो उसे लेकर मैं सबसे पहले जो है इसको एक विस्कर की हेल्प से इसे विस्क कर लूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ से दो से तीन चम्मच जो है बथुआ ऐड किया था। बथुआ मैंने बॉईल करके पहले ही रखा हुआ था, अगर आपने मेरी पहली वीडियो देखी होंगी। उसके बाद जो है ना आ, वैसे अगर समर होती है ना तो मैं जो है रायते वगैरह में तड़का नहीं लगाती हूँ, लेकिन अभी सर्दी है ना और सबके जो गले भी हैं वो थोड़े से ऐसे ही हो रखे हैं, खरास खरास सी, तो मैंने सोचा कि क्यों ना जो है रायते में तड़का लगा दूँ। तो बस मैंने थोड़ा सा तेल लिया है, उसमें सूखी लाल मिर्च डाली है साबुत, और थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा हींग, और बस ये सब भूनकर अच्छे से जो है मैंने जो मैंने रायता रेडी किया था उसमें लगा दिया है। और इस रायते में जो है ना काला नमक ज़्यादा अच्छा लगता है, तो मैंने इसमें थोड़ा सा जो है भुना जीरे का पाउडर और काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा जो है काला नमक ऐड कर दिया है। तो बस देखिए यहाँ पर जो है मेरा रायता भी बनकर रेडी हो चुका है। अभी हम यहाँ पर लगाएंगे आटा, तो मैं आटा छान रही हूँ, तो आटा लगा कर रख दूँगी और फिर मैं जो है रोटियाँ बना लूँगी। तो आ, मैं जो आटा जो है ना मेरी मम्मी ने भेजा था वो मल्टीग्रेन आटा था, मतलब उसमें कई तरह के आटे मिक्स थे। तो रोटियां ना इतनी अच्छी बनती है, करारी करारी फुली फुली सी, और करारी करारी रोटियां ना मतलब मुझे और मेरे हस्बैंड दोनों को ही पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती हैं।
तो यहाँ पर बस मैंने जो है थोड़े से गर्म पानी में, क्योंकि आपको पता ही है अब जो है ना सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं, तो आटा जो है ना हल्के गुनगुने पानी में ही लगाया जाता है। तो आटा जो है लगाकर मैंने छोड़ दिया था और जब मैं रोटी बनाने जा रही थी तो मैंने देखा कि जो मेरा घी वाला बाउल है उसमें घी ख़त्म हो गया था। तो बस घी को भी इसमें जो है डालकर मैं रख लूँगी और फिर जो है ना फटाफट से रोटियाँ बनानी स्टार्ट कर दूँगी। और गाइज़ आप सब बताइएगा कि आप जो है सर्दियों में अपने काम को कैसे मैनेज करते हैं, क्योंकि जैसे जैसे अब सर्दियाँ बढ़ती जाएंगी ना तो हमें जो है ना काम करने में थोड़ी सी जो है दिक्कतें होनी शुरू हो जाती हैं, क्योंकि ठंड में ना एक तो जो है हाथ पैर ना काम नहीं करते हैं और ठंड में जो है ना जब सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं दिन भी थोड़े छोटे शुरू हो जाते हैं। तो मेरा तो आजकल ऐसा हो रहा है कि मेरा दिन कहाँ शुरू होता है और कहाँ एंड हो जाता है मुझे बिल्कुल भी पता नहीं चलता। और दूसरी बात ये, क्योंकि इस सर्दियों में ना जो जैसे हरी पत्तेदार वाली सब्जियाँ होती है ना, उनको क्लीन करके रखने का ही काम बहुत ज़्यादा होता है। तो दिन छोटे होते हैं और एक्स्ट्रा काम भी बढ़ जाते हैं, तो मतलब मुझे तो बिल्कुल भी पता ही नहीं चलता घर के कामों में कि मेरा दिन कहाँ शुरू हो रहा है और कहाँ ख़त्म हो जाता है। बट हम हाउस वाइफ की लाइफ ना ऐसी ही होती है, हम जो है ना हमेशा अपनी फैमिली को और अपने घर के कामों को जो है सबसे आगे रख कर चलते हैं। और ये होना भी चाहिए, क्योंकि जब तक हमारी फैमिली खुश है, हमारा घर जो है नीट एंड क्लीन है, तब तक ही जो है ना हम भी खुश हैं। तो घर को साफ़ सुथरा देखकर मुझे तो स्पेशली जो है ना बहुत ज़्यादा खुशी होती है। अगर घर गंदा होता है तो मेरा मन नहीं लगता है, इसलिए कोशिश यही रहती है मेरी कि हमेशा अपने घर को जो है ना साफ़ सुथरा रखूँ, फिर चाहे थोड़ा सा टाइम एक्स्ट्रा क्यों ना लग जाए। तो देखिए आपसे बातें करते करते ना मेरी जो है रोटियाँ वगैरह भी बन गई थी और मैंने सोचा जो आज रोटियाँ पहले बना ली हैं तो डुग्गू के आने से पहले पहले किचन वगैरह मतलब सब साफ़ कर देती हूँ, गैस स्टोव सब क्लीन कर दिया है। तो जब डुग्गू आएगा ना तो सिर्फ तब तक जो है हम दोनों को सिर्फ खाना खाने का काम ही रहेगा, तो मेरा जो काम है ना वो थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा। तो यहाँ पर बस मैंने जो है सलाद भी कट कर लिया है, मैंने थोड़ी सी मूली कट की है और थोड़ा सा खीरा कट करके रख दिया था। अभी सोल्ट नहीं डाला है, जब डुग्गू आ जाएगा मतलब जब हम खाना खाएंगे तब मैं सोल्ट लगा दूँगी उस पर। और उसके साथ ही साथ जो सुबह के वॉश किए हुए बर्तन थे वो सूख गए थे, तो उनको जो है उनके प्लेस पर मैंने लगा दिया है। और देखिए अभी जो है डुग्गू स्कूल से आ गया था और स्कूल से आते ही ना उसका जो है ना खेल शुरू हो गया था। अपने पापा के साथ उसे जो है फुटबॉल खेलनी स्टार्ट कर दी थी। तब तक जो है ना मैं डाइनिंग टेबल पर अपना लंच लगा रही थी। डुग्गू के पापा पहले ही जो है लंच कर लेते हैं क्योंकि उनकी जो है मीटिंग चलती है और तो इसलिए उन्हें जो है पहले ही लंच कर लेना होता है। तो बस इस टाइम पर जो है ना डुग्गू और मैं ही साथ में बैठकर लंच करते हैं। तो मैं यहाँ पर आ गई थी और डुग्गू जो है ना प्ले करने में लगा हुआ था और बीच में पता क्या हुआ कि उसे जो है गुस्सा भी आ गया था, तो मैं उसे थोड़ा सा मनाने चली गई थी।
तो अभी क्या हुआ, खाना वाना बनाकर जो है ना सारे काम फिनिश हो गए थे, किचन क्लीन वगैरह सब हो गई थी। सारे काम होने के बाद मैं आज जो है ना अपनी मुझे थ्रेडिंग करनी थी। तो जब से लॉकडाउन हुआ है ना, मैं तब से अपनी थ्रेडिंग खुद से ही घर पर करती हूँ। और अब जो है ना मुझे बाहर जाते हुए थोड़ा आलस भी आता है, क्योंकि खुद से करनी आ गई है तो बस खुद से ही कर लेती हूँ। तो आज थोड़ी सी जो है मुझे थ्रेडिंग वगैरह करनी थी अपनी, तो वो सब कर ली है। और उसके सीधा बाद मैं आई हूँ डुग्गू को जो है उसका होमवर्क कराने, क्योंकि क्या है ना कि जैसे मैंने आपसे पहले ही कहा दिन काफ़ी छोटे हो रहे हैं, तो स्कूल से आने के बाद ना बच्चों के ज़्यादा टाइम हमें मिलता नहीं है। तो बस मैंने अपनी थ्रेडिंग की थी उतनी देर और उसके बाद मैं सीधा आ गई थी डुग्गू को होमवर्क कराने। डुग्गू को होमवर्क कराने के लिए मैंने उसको बैठा दिया है और मैं किचन में आ गई हूँ सीधे, क्योंकि डुग्गू को जो है ना होमवर्क करने से पहले पीना था मिल्क। उसने कहा मम्मी मैं पहले मिल्क पीऊँगा, तो मैंने सोचा चलो पहले मिल्क बनाकर दे देती हूँ और फिर चाय वगैरह बनाने के बाद मैं भी आराम से ना उसके साथ बैठकर उसे होमवर्क करा दूँगी। और आज ना मेरी चाय कुछ स्पेशल बनने वाली है। आज मैं बनाने वाली थी मसाला चाय। तो मैंने अपनी चाय में डाली है दालचीनी का एक टुकड़ा, दो तीन काली मिर्च और दो लौंग। तो इस आ, मतलब मसाले वाली चाय बनाने से ये होता है कि अगर गले में थोड़ी सी खराश हो या सर्दी जुकाम हो ना, तो ये चाय काफ़ी अच्छी रहती है और मसाले वाली चाय का टेस्ट भी जो है ना दुगना हो जाता है। तो बस, और अभी जो है ना आ, क्या था कि मुझे ना अपने जो बाहर के कपड़े थे वो भी उतारने थे। मैंने जो है ना आज मॉर्निंग में कपड़े नहीं लगाए थे वॉश करने के लिए, मैं भूल गई थी। तो अभी जो है ना मैंने दोपहर के टाइम जो है कपड़े लगाए थे, तो अभी जो बाहर सूख गए थे ना कपड़े, वो जो है मैं उतार के रख लूँगी, इन्हें फ़ोल्ड कर दूँगी। और मैंने ना आज मॉर्निंग में बेडशीट भी धुली थी, तो वो सब भी जो है उतार कर रख दूँगी और इन्हें सबको एक प्लेस पे रख लूँगी, जिससे कि मुझे फ़ोल्ड करने में ना इन्हें आसानी रहे। और जो कपड़े मैंने वॉश किए थे लेट, वो मैं अब जो है ना फैला दूँगी, वो मैंने क्लिप ऐड नहीं की। तो बस अभी जब तक जो है ना अपने कपड़े जो है उतार कर रख कर आई थी, तब तक जो है ना मेरी चाय में भी अच्छे से जो है एक उबाल आ चुका था, अच्छे से पक गई थी। और चाय जो है ना थोड़ी सी अच्छी पकी हुई ही जो है ना उनमें टेस्ट आता है। तो यहाँ पर बस चाय को छान लूँगी। और आज हम मतलब मैं चाय के साथ खा रही हूँ खाकरा। तो ये खाकरा ना मैं बिग बास्केट से मंगाती हूँ और काफ़ी टाइम हो गया है, ये मुझे काफ़ी पसंद है, स्पेशली जो मेथी वाला होता है। तो मैंने अपने हस्बैंड से पूछा तो उन्हें जो है ना उन्होंने पूछा क्या रखा है। मैंने कहा उस टाइम पर जो है ना घर में एक रोटी बची हुई रखी थी जो दोपहर में हमने खाई थी। तो उन्हें जो है ना वो जैसे हम बचपन में रोटी पर मलाई और नमक लगा कर खाते थे ना, तो उन्होंने कहा आज मुझे ऐसे रोटी चाहिए। तो मैंने फिर उस रोटी पर उनके लिए जो है मलाई और नमक लगा दिया। और सच में ये रोटी इतनी ज़्यादा टेस्टी होती थी ना, बचपन में किस किस ने खाई है कमेंट ज़रूर कीजिएगा।
तो चाय वगैरह हम सबकी हो गई थी। तो चाय पीने के बाद ना मैं चली गई थी थोड़ा बाहर मार्केट सब्ज़ी वगैरह लाने, क्योंकि घर में ना कुछ भी सब्ज़ी नहीं थी, सब फिनिश हो गई थी। और डेली होता है ना कि डुग्गू को भी देनी होती है कि और फिर घर के लिए भी चाहिए होती है, तो मैं बाहर चली गई थी। तो बस सब्ज़ी लाकर ना सबसे पहले मेरा काम है कि इन सब सब्जियों को ना मैं अलग-अलग कर लेती हूँ, पॉलीथीन से बाहर निकाल लेती हूँ और इन्हें जो है ना वॉश कर लूँगी। तो डुग्गू ना बस यहाँ आकर यही पूछा था कि मम्मी क्या-क्या सब्ज़ी लेकर आई हो, तो यही सब मैं ना उससे यहाँ पर बता रही थी। और मैं लेकर आई थी नए आलू। तो जैसे मैं ना कभी-कभी सब्ज़ी बिग बास्केट से, जैसे अभी तो हम बिग बास्केट से मिल्क मंगा रहे हैं, तो वहाँ से आलू मंगाओ ना तो वो पुराने आलू ही आते हैं, बट सर्दियों में ना थोड़े नए आलू की सब्ज़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इसलिए मैं ना खुद से मार्केट गई थी और मैं फिर जो है जो है नए वाले आलू लेकर आई। और इन पर ना मिट्टी मिट्टी जो है ना इतनी ज़्यादा होती है कि इन्हें जो है ना बिना वॉश करे रखो तो वो मुझे अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए मैंने जो है ना इन्हें पानी में अच्छे से वॉश कर लिया है। और भी जो सब्जियां मैं लेकर आई थी ना वो मैंने इस टाइम पर जो है अच्छे से वॉश करके रख दी है। और मेरे घर में कुछ और आए या ना आए, खीरा ज़रूर आता है, क्योंकि मुझे सलाद में ना खीरा ही ज़्यादा पसंद होता है। तो वैसे तो सर्दियाँ चल रही हैं तो मतलब ठंड में जो है ज़्यादा खीरा खाया नहीं जाता है, लेकिन अगर कभी-कभी मन करता है तो मैं जो है ना सलाद में खीरा ही खाती हूँ। मूली वगैरह मैं भूल गई थी लानी। और अभी जो है ना मैं दीपक जलाने लगी थी, तो जब मैं दीपक जला रही थी ना तो मेरा जो दीपक की बाती थी वो ख़त्म हो गई थी। तो मैं सर्दियों में अपनी दीपक की बाती को इस तरह से बनाती हूँ। मैंने यहाँ पर ना अपने डिब्बे में पिघला हुआ घी ले लिया है, मेल्ट किया हुआ, और उसमें मैंने जितनी मुझे मतलब दीपक वाली बाती डालनी थी ना वो मैंने उस घी में भिगो कर छोड़ दी है। तो सर्दियों में ना इस तरह से बाती बनाकर रखने से क्या होता है कि आपको जो है ना बार-बार घी पिघाल कर दीपक जलाने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि जो बाती होती है ना उन पर ऑलरेडी घी की एक कोटिंग हो जाती है। तो बस एक बाती निकालो और दीपक जला दो। तो सर्दियों में ना मैं ये करने लगी हूँ अभी मतलब दो तीन बार से, तो अब मैं सोची हूँ अब मैं ना पूरी सर्दियाँ ऐसे ही करूँगी। और दूसरी तरफ मैंने लोबान जला दिया है, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया था घर में मतलब अजीब सी स्मेल आ रही थी और मुझे अच्छा सा फील नहीं हो रहा था। तो जब भी मैं ये लोबान जलाती हूँ ना तो मुझे एक पॉजिटिव एनर्जी सी मिलती है और पूरा घर तो जो है महक ही जाता है। तो बस अब जो है ना दीपक वगैरह जलाकर सीधा मैं आई हूँ किचन में, क्योंकि आ, मैंने बताया था ना कि मैं खाकरा खा रही थी चाय के साथ। तो जब मैं उसे ले रही थी तो मैंने देखा उसमें ना चींटियाँ हो गई थी और मेरे घर में इतनी ज़्यादा चींटियाँ हो रही है ना, बहुत ज़्यादा परेशान कर रखा है। तो मैंने फिर पैकेट से निकाल कर उस खाकरे को जो है ना एक जो है जार में भर के रख दिया है, जिससे उसमें चींटियाँ ना लगे।
तो अभी ना जो डिनर का टाइम हो गया था तो मुझे जो है डिनर की प्रिपरेशन करनी थी। तो क्या हुआ, मुझे भी जो है ना थोड़ी सी भूख थी और जब मैंने डुग्गू से पूछा कि डुग्गू डिनर में क्या खाना है, तो आज उसे जो है ना ओट्स खाने की क्रेविंग हो रही थी। मैंने कहा भी कि सब्ज़ी रोटी बना लेते हैं, बट उसने कहा नहीं, मुझे आज जो है ना नमक वाले ओट्स ही खाने हैं। तो नमक वाले ओट्स घर पर हो गए थे ख़त्म। तो फिर मैंने क्या किया, जो सिंपल वाले ओट्स थे ना, मैंने उनको ही जो है ना नमकीन वाला ओट्स बना लिया। हल्का सा उनको जो है रोस्ट करके उसमें जो है ना बस पानी डालकर थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा जो है ना काली मिर्च का पाउडर डाल दिया था और साथ में मैंने थोड़ी सी उसमें जो है हरी मटर डाल दी थी। तो इस तरह से जो है डुग्गू का आ, मैंने जो है नमक वाला पोहा बना दिया था, सॉरी नमक वाले ओट्स बना दिए थे। और डुग्गू को ना ओट्स मतलब मेरा बेटा जो है ओट्स खा लेता है और मुझे ज़्यादा भूख नहीं थी जैसा कि मैंने बोला। तो मेरे लिए जो है ना दिन की सब्ज़ी रखी हुई थी जो दोपहर में बनाई थी और आटा रखा हुआ था। तो मैंने सोचा कि चलो जब डुग्गू नहीं खा रहा है तो फिर नई सब्ज़ी बनाने से फ़ायदा क्या है, क्योंकि नाइट में अगर आप मेरे पहले व्लॉग देखते होंगे ना या जो लोग मुझसे जुड़े हुए हैं उन्हें पता होगा कि मेरे जो हस्बैंड हैं वो नाइट में जो है डिनर नहीं करते हैं, तो सिर्फ डुग्गू और मैं ही होते हैं। तो इसलिए जो है डुग्गू के लिए तो मैंने ओट्स बना दिए थे, ओट्स रेडी हो गए थे तो थोड़ा सा मैंने उस पर घी डाल दिया है और बस फिर अपने लिए जो है मैंने रोटियां बनानी स्टार्ट कर दी है। और डुग्गू को इतनी ज़्यादा मतलब ओट्स की लग रही थी ना, वो बार बार आके पूछा था कि मम्मी रेडी हो गए, रेडी हो गए। तो बस बाउल में करके मैंने उसको दे दिए हैं और ठंडे होने के बाद जो है ना डुग्गू ने वो खा लिए थे। और मैं बस दूसरी तरफ अपनी जो है रोटियां बनाने लगी हूँ। तो बस यही था आज का व्लॉग और अब हम चलते हैं अपने व्लॉग के एंड की ओर। तो गाइज़ अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।